घर की किचन में आप सब का बहु होगाता है चाश्च्णी शिरी method दो के सबसे पहले हम अब बना ई चाश्णी उसके लिए बटन क्म्स काटोरी ही चाश्णी पाणी मिदिमी अच में देंगे चाशनी को, यह और पर पानी देखा है, तो इदर मैदा यह प्रोल लिए मैदा यह कप के कशाच्माच की पाणीड मैदा लिए 00 दही मैंने तीन चम्मच के करीब लिया है क्योंकि थोड़ी खटाई भी होनी चाहिए थोड़ी जलेबी के अंदर तभी अच्छी कुरकरी बढ़िया बनके तयार होगी ऐसे हम इसको बैटर को बिल्कुल नम स्प्री बनाके रख लेंगे इदर हमारी चाशनी बनके तयार होने तो गाड़ी चाशनी मिलानी है जैसे हम गलाब जामन के लिए बनाते हैं हमने डाल दिया है पैन में घी गाईद देसी की डाला है हमने इदर बैटर के अंदर डाल देते हैं इन्नो को एक्टिवेट करने के लिए उपस डाला है थोड़ा सा पानी पानी जरूर से डालना है तब हेमारी इनों अच्छ से एक्टिवेट होगी इसलिए अमने दही भी डाला था इसलिए हमने ले लिये शॉस की बोटल वह सब भर लिया है अमने बैटर और एदर हमाना खी भी गराओ हो गया है अच्छे से और इसमे अम ऐसे राउं राउं गुमाते गुमाते जलीबियां इस बोटल से तो कोई बच्चा भी जलेवी बना लेगा इससे बहुत आसान हो जाता है सौस वाली बोटल से जलेवी बनाना आप भी ऐसे बनाईए और इंज्वाय करिए बहुत अच्छी खस्ता जलेवी बनती है गयास बिल्कुल तेज नहीं करना है दीमियाज पर इनको पकाना है एकदम क्रिस्पी होने तक देगना हमारी जलेवी बिल्कुल क्रिस्पी बन गई है और इसको साथ की साथ हमने चाशनी में डाल देना है तैनागाई चाशनी में डालते हैं इन्यूने खूब सारी चाशनी प्यक्ञावनग पीली है और तरहंती इसको निकाल लेते हैं चलनी के नदर है जैसे हम थोड़े से मेर्द से काफी सारी जलेवी बनके तयार हो जाती है आई जाब भी बनाईए और बहुत टेस्टी बनके तयार होती है आप भी बनाईए खाये और इंज्वाए करिए थैंक यू